नमश्कार बच्चों स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाई संस्थान परिक्षाफ प्लस में कैसे हैं सभी एक बहुत बड़ी कुस्खबरी एक बहुत बड़ी वैकेंसी आपके सामने आ गही है और एक बहुत बड़ी उपलब्दी भी आप हासिल कर सकते हो तो ESIC यहाँ अगर देखा जाए तो Employee State Insurance Corporation की तरफ से लगबग 17,710 वैकेंसी अगर देखा जाए तो यह टोटल वैकेंसी हाला कि इसमें जो आपके डायलेफ एक्रिटमेंट होने हैं 12,312 पर और EMRS की कितनी बड़ी वैकेंसी होने के बाद आपके पास ESIC सिमिलर आपकी समझ में आने वाली हैं जानने वाले हो और अपनी तैयारी को एक नई दिसा बहुत ही कॉंफिडेंस के साथ देने वाले हो चैनल पर करने हो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो पसंद है लाश तक देखिएगा और सेयर और लाइफ अवर शेक्र दीजेगा आते हैं अभी मैं जादा नहीं बोलूँगा माजस्तो चात्रों के लिए है ये एकदम केवल बोल सकते हैं ये पूरा निश्यल के लिए कर दिया गया है केवल जो जो एप का चार्ज होता है वो यहां पे है मैं इसके बारे में बाद में चल्चा करूँगा सबसे आते हैं एक डिटेल आप कि सारे लोग जो हैं अभी आपको गलत गलत इंफॉर्मिशन दे रहे हैं मैं आपको थोड़ा सा यहां पे करेक्ट करने का प्रयास कर रहा हूँ कुल मिला के पांच टाइप के पद हैं जिसमें से जो मैंने इधर लिखे हैं MTS UDC और आपका SSO ये आपके डाइरेक्ट रेक् 서quer्मिशन वे एक्जाम जैसे एक्जाम ही होता है ऐसे क्या होता है ये अंदर ही अंदरम अंदर एक्जाम होता है मतलब जो employees होते हैं उनके लिए एक्जाम होता है उसके बियाप पर फूमोशन होता है फिलिए और पर moremen facilities होता है तो इन पद पर आपको बहुत ज़्ध Sumer को स पी जाते हैं दूसरा UDC का UDC promote होके head club पे जाते हैं और तीसरा SSC को लेकिन यहां पर मैं बता दू कि जो SS तो है यह करवाएगा UPSC तो इसका pattern भी अलग होगा इसका questions भी अलग होगे इसका syllabus भी अलग होगा और इस बार इसमें challenges भी जादा होंगे हाला कि यहां पे 2596 पद में केवल 25 पॉसंट इसके 25 पॉसंट पर आपके direct recruitment के हैं बाकी 75 पॉसंट यह भी क्या है अंदर ही अंदर भरे जाएगी तो main जो vacancy आपके MTS की UDC की यह तो vacancies पर ध्यान देना है लगबग 10,000 पद इनको मिला लिया जे तो 12,300 बात तर बट यह 10,000 प चीजे बताने का प्रयास करता हूं और उससे पहले मैं आपको यह भी बताऊंगा कि यह vacancy आपके लिए बनी है देखो दो confusion है जो सबसादा बच्चों के call आ रहे 27,710 यह ESIC की तरफ से अभी एक जो इनके regulations में changes हुए है वो आया है इन्होंने यह बता दिया है कि बहुत जल्द ही इस vacancy को आना है और यह 100% सही है कि यह vacancy आ रही है बहुत ज़्यादा सही है लेकिन जो vacancy है आपके लिए होंगी 10,000 कब आ रही है यह जल्द से जल्द प्र जब form चालू होगा तो कौन form भर पाएंगे उसको मैं आपको बता देता हूँ form भरने के लिए सबसे पहले मैं MTS की बात करूँगा यह MTS की बात कर रहा हूँ MTS वाले बच्चे ध्यान दे इसमें लगबग 3341 पद है ESIC की जो पद होते हैं या आपकी स्टेट वाइस होते हैं यह बहुत अच्छी बात है आप जिस स्टेट में नौकरी करना चाहते हो आप उस स्टेट से आवेदन करोगे और आपका जो नियुक्ती होगी उसी के आधार पे होगी तो सीटे पहले ही यह जैसे ही form open होगे आप जो चुनिंदा स्टेट है पहले ही बल लीजेगा क्योंकि यहां पे आपको मेरिट बेसिस तो चलेगा ही चलेगा बट सीटे लिमिटेड है इस बात को ध्यान दीजेगा और जो जो जोनल वाले होते हैं आपको फाइदा हो जाता है अपने मंचा ही जगा पे आप इनका जॉ कर सकते हो तो 3,342,23 पे आने वाली है इसका जो पेश केल है 18,000 से लेके 56,900 मतलब कि अगर ओवराल से लेके तो इन हैंड सेलली आपके पास 35,000 के आसपास 12,000 कम 12,000 ज़्यादा वो सहर के अनुसार X,Y,Z पर डिपेंड करता है बट 35,000 के आसपास आपकी अपे सेलली होगी और ये जो एज है आपका वो कितना है 18 से 25 साल है और आप केवल इसके लिए क्या 10th क्वालिफाई हो बस अब आती है बात कि इसका पेपर 10th लेवल का अगर यहां पे है तो पेपर क्या बहुत इजी होता है ने अभी तक जो ESIC का पेपर कराता आ रहा था IBPS कराता आ रहा था और IBPS अपने एक अलग exam pattern के लिए जाना जाता है जिसे लोग banking pattern कहते है आप इसे थोड़ा सा समगर रूप से बोल सकते हो banking, insurance या फिर और भी बहुत सारी scope इनके बटन का जो pattern है वो एक fixed pattern है और उसके आधार पर यह लोग क्या करते हैं कराते exam दूसरा जो आपको यहां पे म क्या बोला गया है, cashier भी बोला गया है, सबस्ते जादा पद आपके पास 6435 है, golden opportunity आपके पास है, यहां पे सारे graduation वाले हैं, 25,500 से लेके 81,100 तक, मतलब अगर यहां पे देखा जाए तो 41-42,000 की salary आपके हाथ में यहां पे आएगी, 12,000 कम 12,000 जादा, वो सहर पे depend करता है, म अगर मैं यहां पे बात करो, इसके detailing देख लो, MTS की सबसे पहले, MTS में, detail में देख लो, sort में, पद कितने हैं, 3341, payable है, 18,000 से लेके 56,900, मतलब की 35,000 से start होगी, लगबग से ली, 18-25 वाले भग सकते हैं, age relaxation जैसा सकेंदर में मिलता है, 5 साल SCST के लिए, 3 साल OBC के लिए, qualification क आपका 10 चाहिए, इसके लागा कुछ नहीं चाहिए, मैंने बता दिया, exam जो pattern है, अभी तक आपको बता दू, कि यह banking pattern में था, पहले यह pre होता था, उसके बाद यह mains करवाते थे, और इसमें कोई skill test MTS में नहीं होता था, यहां पे अगर देखा जाए, तो prelims में यह pattern होता लिएफ псих. 25 और 15 का यह आपका qualifying होता था, 25 आपका math होता था, 25 का reasoning होता था, 25 आपका english होता था, 25 आपका just होता था, और एक Quotation दो नंबर का होता था, एक कोशन दो नंबर का होता था, मतलब 50, 50, 50, 50 मार्क्स के होते थे, टोटल जो मार्क्स होते थे, वो 200 मार्क के होते थे, क्या होता था, 200 मार्क का होता था, गर यहां पर दिखना रहा हो, तो मैं यहां पर साइड में कल दे रहा हूँ, कि 200 नंबर का और यह क्या होता था, यह qualifying होता था, इस बात को ध्यान देना, अब जो mains है, mains में भी similar number आपका यही होता था, एक चीज ध्यान देना, यहाँ पे 60 minute का paper होता था, केवल एक गंडे का paper होता था, mains का जो pattern है, यह जो 25-25 था, यही बदल के क्या हो जाता है, यही बदल के 50, 50, 50 और 50 question हो जाते हैं, यह maths है, यह reasoning है, यह English है, और यह आपका GS है, यह मैं question की बात कर रहा हूँ, और marks की अगर बात किया जाए, तो यह भी 50 number, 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 ओवर ओल जो total है, total आपका 200 number का होता है, 200 marks का होता है, negative यहाँ पे भी one fourth है, और negative यहाँ भी one fourth है, इस बात को भी दिमाग में रखियेगा, लेकिन यहाँ पे केवल number of questions बढ़ जाते हैं, क्यूंकि IBPS करवाता था, तो इनका जो pattern होता था, वो बिल्कुल IBPS pattern पे होता था, उसे मैं समझा दो, इस बार क्या होगा, उसको भी मैं बता रहूं कि क्या होगा, यहाँ पे कि दोसों में से 182-182 भी number लाने वाले बच्चे थे, जो topper थे, 178 number लाने वाले बच्चे थे, बड़ वो topper होते हैं, अगर आप selection का देखोगे, तो selection लगबग इसमें 80% के आसपास 75% का number लाना होता है, तो high merit जाती हो, उसका current BS का pattern इतना आसान होता है, कि इसके number अपने आ 435 vacancy यहीं पे है, pay level इसका आपने देखा ही देखा, age limit 18-27 है, यहाँ पे 2 साल extra और बाकी relaxation, SCST के लिए 5 साल, OB से के लिए 3 साल, यहाँ पे qualification में graduation, किसी भी स्टीम से, आप BTEC हो, BA हो, BSC हो, आप कोई भी graduation किये हो, 3-4 साल की degree, आप इसके लिए eligible हो, दूसरे इनने बोला है computer knowledge तो computer knowledge के लिए कोई भी certificate नहीं लग रहा है, ना ही triple C, ना ही O-Level, ना ही कोई certificate, कुछ आपको upload नहीं करना है, बस आपको आपे टिक कर देना है, हाँ मुझे computer knowledge है, जब form आएगा तक, clear हो गई बात, और इसके लिए वो क्या कराते हैं, यह CPT करवाते हैं, computer proficiency test होता है, एक practical exam होता है, जिसमें वो कुछ आप से spread sheet बनवाते हैं, Excel का काम करवाते हैं, कुछ आप से Microsoft Office पे, इस पे word पे काम करवाते हैं, तो यह basic जो चीजे होती है, इस पे आप से काम करवाते हैं, अगर कोई यहाँ पे क्या है, PWD candidate है, तो उसके लिए CPT नहीं होता है, उसके लिए objective based paper ह होता है, MCQ type paper होता है, 50 question, 50 number के होंगे, लेकिन topic उनकी रहेगा, आगे मैं इसके syllabus में discuss कर दूँगा, तो यह आपका है, 18-27 साल के लिए इसे आप देख लीजेगा, इसमें 75% by direct recruitment, 15% by promotion, और 10% by limited department, इस बात को ध्यान दीजेगा, तो यह जोग को 6435 vacancy दिख लीए, इसका केव 75%, फिर से मैं इस बात को बोल ला हूँ, कि यहाँ पे 75% बच्चे क्या होंगे, direct recruitment के जाएंगे, बाकी 25% जो होंगे, वो 10% LDC और 15% promotion के होंगे, तो 6000 का 75% लगबग 6400 है, इसका अगर 50% आप निकालोगे, तो यहाँ पे लगबग 4800 से 400 vacancy आपके इसमें देखने को मिलेगे उसके बाद अगर देखा जाएंगे, जो TC vacancy आपके लिए, जो UPSC conduct कराएगा, social security officer इसका जो grade दिया जाता है, manager का, इसलिए इसे क्या बोला गया है, इसलिए बोला गया है, कि यह banking से ज़्यादा related है, क्यों related है, उसको भी मैं बता रहा हूँ, क्योंकि इन्होंने जो UDC का प होगा, यह क्या होगा, यह IBPS pattern पे होगा, क्योंकि यह banking pattern को फिल से यह 2023 का नया है, उसकी तरफ जा रहा है, तो दिमाग में जो भी छोटी-छोटी routes होगा, वो निकालते जाएगा, मैं आपको point बता रहा हूँ, कहां पे आपको notice करना है, जिसके विहाब पे आप तैयारी कर स 2600 पत हैं, तो लगबग चाड़े 600 पत आपके लिए SSO में क्या होंगे, open रहेंगे, बट यह जो करवाएगा, UPSC करवाएगा, और इसका pay label बहुत अच्छा है, 44,900 से लेके, 1,200,400 इसके बाद आपका DA, उसके बाद आपका 4, उसके बाद बहुत सारी चीज़ों होती है, औ और ESIC बहुत सारे extra allowances देते हैं, तो salary में, देखा जाए कि कि किसी और MTS, LDC, UDC में compare करोगे, और ESIC के MTS, LDC, UDC से compare करोगे, association बहुत ज़्यादा difference होता है, उसका कारण है, क्योंकि ESIC जो होता है, बहुत ज़्यादा आपको allowances देता है, उसके different allowances होते हैं, तो यह एक बहुत reputated job भी है, बहुत अच्छी job भी है, और इसमें जो age criteria है, minimum इननों कुछ नहीं रखा, आप 18 साल, just, आप graduation पासो बस, आप graduation 18 साल में कर लो, 17 साल में कर लो, doesn't make any difference, बस आप maximum 30 से इसका बांगा हुआ, इस बात का ध्यादी दीगा, बाकि 5 साल SCST के लिए तो 35 साल, 3 साल, 23 साल ठीक है, essential qualification, best learn order, जिसमें भी है, computer efficiency, इसमें भी आपको चाहिए, ठीक है, बाकि probation period 2 साल का होता है, तो SCST का briefing देख लो, post 2596 है, लेकिन इसका केवल 25% आपका direct recruitment देखने मिलेगा, लगबग 650 प्रस पद आपको देखने को मिलेंगे, इसका 25% आप निकाल लीजेगा, pay level 4,900 से 1 अब आते हैं कि आपकी तैयारी किस प्रकार होनी चाहिए, और कैसे आपको ये selection चीनना है, कैसे आपको देखो, मोटा मोटा आप देख रहा है 12,330 पद, but clearly ये है कि 10,000 के आसफास पद है, but 10,000 पद भी कम नहीं होते हैं, अगर आप SSC में देखोगे, बैंक में देखोगे, किसी भी insurance company का देखोगे, या पर आप किसी बाग का देखो के आधार पे कैसे इनका pattern चलता है, उस आधार पे मैं आपको बताऊंगा, एक चीज़ मैं आपको और बता दूँ, अगर ये paper IVPS करवाई, तब तो ये गोली के रप्ता से भगेगी, भगेगी, even अगर NTAB कराएगी, तो भी बहुत देखोगा, ये बात ध्यान देना, पिछ और उसके बाद मार्च का जो मिड है, वो आपका paper हो गया, form की last date से एक महिना, तो ऐसे मान के चलो, अगर hardly November में आपका, third week में आपका क्या आ जाता है, तो यहाँ पे, अगर third week में आपका form आता है, तो third week के बाद, ये December के third week तक आपका क्या चलेगा, यहाँ पे form चलेगा, last date होगी, और इसके बाद आपका January में, January में कोसिज रहेगी, इनकी क्या है, परिक्षा करवा ली जाए, यहाँ पे UDC और इस बार MTS की भी परिक्षा, पिछली बाद तो काफी gap दे दिये थे, अगर आप MTS की परिक्षा देखोगे, तो मही में गया था, मतलब कि अगर यहा MTS है, यह आपका एक साथ ही कर रहेंगे, clear हो गई बाद, तो MTS का जो पिछली बार exam था, वो 7-5 था, फिर जो यह phase 2 था, mains exam, 30-4 कितना जल्दी, March में prelims, उसके एक महीने में result देखे और फिर paper करवा ले रहे है, UDC का, MTS का भी देखो, तो 25-5-2022, यानि कि चौद, यहाँ अगर आप देखो, यह result आया, और उसका paper फिर से क्या हो गया, paper भी, admit card भी available करवा दिये, और MTS का जो दुबारा paper हुआ, वो भी बहुत ही जल्दी हो गया था, यह 25-5 में जब admit card आगया तो मान के चले कि जून में हो गया था, UDC का result 16 जून में दे दिये थे, और MTS का result आग लेते, कहने का मतलब 9-10 महीना, एक बच्चा पेट में रहता, उससे कम समय में यह क्या करा लेते हैं, आपको नौकरी दिला देते हैं, तो बहुत quick है, बहुत fast है, आपको अगर यह लगना है कि हा भाई, मुझे नौकरी की बहुत ज़्यादा ज़रूद है, मुझे कोई बह बात को दिमाग में रखते हुए चलिएगा, तो यह आपका pattern, अब आते हैं कि paper कौन करवाएगा और exam pattern क्या होगा, तो अभी तक मैं आपको बता दूँ कि IVPS करवाता आ रहा था, IVPS का pattern यह था, एक गंड़ेगा, इसका जो bilingual में paper पूछता है, English वाला आपका English में रहेगा, और उसके बाद mains होता है, यह आपका qualifying होता है, यह आपका qualifying होता है, मैं यही पर बोल्ट, ठीक है, यह क्या है, यह लिखा हुआ है, qualifying nature का होता है, और जो negative होता है, negative होता है, one-fourth, one-fourth negative हो गया, कि यहाँ पे 25 question, 50 number का है, मतलब each question 2 number का है, तो इसका one-fourth करोगे, तो 0.5, 0.5 हमें क्या होती है negative होती है Nepal में में क्या होता है में जुड़ते हैं 50 50 50 होता है दो घंटे का होता है और यहां फें algun स्थ होता है बट negative यहां कितना है 0.25 ऐग Terrell1 , 0.25 बट यह पर जुड़ेगा यह इस ही पर सेलेक्षन होगा जो फेर तीसरा है इसमें क्या होता है skill test होता है इसमें powerpoint slide बनाने होते हैं 10 number के चोटी-चोटी slide बनाने होते है typing letter ms word का होता है formatting उसका करना होता है कि bullet लगाना है आपको बहुत आसान सकाम है यह paper निकालने के बाद 10-15 में भी सीख सकते हो तो यह 20 नंबर का होता है और ms excel में table formula यूज करके 20 नंबर का यानि कि total 50 नंबर का आधा गंटा समय दिया जाता है और अगर कोई physically handicap candidate है तो उसको फिर यह वैसे practical base है यह practical base नहीं होता है objective base होता है पचास question 50 नंबर का दिया जाता है यह आपको दिमाग में थोड़ा हुआ रखते हुए चल्मेंट तो यह बहुत अब सब बड़ी बात है कि क्या pattern यही रहेगा या फिर आपका pattern बदलेगा तो एक चीश समझो अभी जब से यह थोड़ा segment बदला है NTA जब से आया है तब से government का प्रयास से रहता है कि maximum common vacancy जो है वह कौन कर रहा है NTA कर रहा है लेकिन अगर अभी हाल ही में एक vacancies को देखा जाए जो ESIC की थ्रोई IT अभी September 2023 में IT medical से समझनित कुछ थी उसको जो paper conduct करवा रहा है वह IVPS करवा रहा है तो NTA कठिज बहुत पहले हुआ उसके बाद भी IVPS करवा रहा है ESIC का paper तो 99% chance है कि आपका कौन करवाएगा IVPS करवाएगा और फिर भी safe zone में रखने के लिए 1% हम chance देंगे कि NTA करवाएगा अगर NTA करवाया तो pattern में देखने को थोड़ा सा आपको यहाँ पे क्या मिलेगा थोड़ा सा pattern बदलेगा मैं आपको बता दूं कि यह तब question लगब subject पूछा जाएगा वो math पूछा जाएगा आपसे क्या reasoning यहाँ पे math पूछा जाएगा आपसे reasoning पूछा जाएगा आपसे यहाँ पे English पूछा जाएगा आपसे GA यानि GK या General Awareness GS बोल दूं उसके बाद आपसे यहाँ पे एक subject computer का भी देखने को मिलेगा MCQ based तो यह 20-20 के हो बड़ इसके chances कम हैं, chances ज़ाधा किसके हैं IBPS के, अब आते हैं मुद्डे पे, अगर आप IBPS के pattern पे अभी आपको तैयारी किस pattern भी करना चाहिए इस पर या इस पर, मैं बोलुगा भी आपको किसी pattern पे तैयारी नहीं करना चाहिए, अभी आपको तैयारी किसकी करनी चाहिए आपको Maths पढ़ना चाहिए, अभी आपको Reasoning पढ़ना चाहिए, अभी आपको English पढ़ना चाहिए, अभी आपको General Awareness, Current Affairs पढ़ना चाहिए, क्यूंकि कोई भी एक्जाम करवाएगा, इससे Question पूछा जाएगा. IBPS में थोड़ा सा आसान हो जाता है, NT में क्या होता है, कि अगर 20 से 30 question मैस का पूछेगा, तो वो पूरा arithmetic number system भी पूछेगा, और आपको इसमें स्कोप पढ़ना हो जादा होता है, IBPS में आपको आसानी क्या होती है, यह बलक में question पूछते है, 5 question ही किस पर पूछते हैं, Approximation प पर पूछ लेते हैं, ठीक है, ऐसे ही यह लगबग 15 question जो पूछ लेंगे, 15 question आपका arithmetic पर पूछ लेंगे, जिसमें time and work, time, speed distance ऐसे depth के topic होते हैं, और उसके बाद यह 5 question किस पर पूछ लेते हैं, 5 question, series हो गया, approximation हो गया, arithmetic हो गया, बाकि जैसे di हो गया, यह कुछ भी हो गया, बाकि arithmetic का part बढ़ा लेते हैं, तो यह मैस में होता है, ऐसे reasoning में inequality के question बल्क में होते हैं, पजल के question बल्क में होते हैं, तो इतना कठिन नहीं होता, bank अगर clerk IVPS के exam को देखो, वो कठिन होता है, SBI वगरा, but ESIC जो IVPS कराता है, उसमें question पजल वगरा आसान पूछ जाते हैं, और मेंस में आपको close test वगरा भी देखने को मिलते हैं, यह सारी जो चीजे होती हैं, यह आपकी क्या होते हैं, इंग्लेस में पूछे जाते हैं, रही बात जी है, और current affairs का part ज़्यादा होता है, बाकि जंदल अबेनस होते हैं, static gk होता है, यह आपको तैयारी मेंस में भी ल क्या होगा था कि बच्चों के नंबर बहुत अच्छे है, उठेते दोसों में यह थे 182, 180, तो उमीद है minimum समय में आपको मैंने maximum information आपके form भरने से लेके, आपकी exam pattern तक सब कुछ बता दिया हूँ, अब सबसे बड़ी बात जो आपके लिए हमें मैं लेकिया हूँ, वो यह ह कि तीम परिक्षा प्लस दिवाली की तरह आपके लेकिया है, हम हमारे सारे पुराने बच्चों के लिए आप देख रहे हूँ कि पहले 100 चात्रों के लिए इस batch को लगबग मैंने initial कर दिया है, लेकिन बच्चों केवल 100-101 में बच्चे को यह profit नहीं मिलेगी, फिर उनका जो batch होगा वो आपको बता दू 588 प्लस GST लगेगा लगबग 699 जाएगा, यह 100 बच्चों के बाद मिलेगा, तो ESIC का MTS और UDA का batch स्टार्ट है, इसकी जो classes चलेंगी वो दिवाली के बास से चलेंगी, बट यह आप बोल सकते हो कि pre booking type में है, पहले आओ पहले power type में है, अगर बच्चे में, और वो परिक्षा प्लस एक quality के दम पर आपनों के लिए बनाया है, वो मैं आपको आगे भी एक अलग से जब मैं course launch करूंगा, वीडियो ले के आओंगा, बट यह एक जो minimum 199 रुपए मेरी खाल से कुछ नहीं होते है, जिसमें आपको सारे live classes, उनके recorded classes, सारी study material परिक्षा प्लस एक्जाम की दिर्ट तक होगी, बहुत बेहतरीन है, तो आज ही आप परिक्षा प्लस एप डाउनलोड करिए Google Play Store से, और वहां से जाके आप इससे क्या कर सकते हो, पर्चेस कर सकते हो, यह साइसी की website पर जल्दी information आजाएगी, आप परिक्षा प्लस की live.parik परिक्षा प्लस एप, Google Play Store से डाउनलोड कर सकते हो, उसकी link है हमारे description में है भी, नीचे मारे number चलना है, इस number पर भी आप क्या कर सकते हो, अगर कोई समस्या होती है, आप courses में जाओगे, ESIC, MTS, UDA सबसे उपर दिखेगा, view details में जाओगे, अभी यह batch बिल्कुल नया ताजा गरम-गरम है, जस्त आप जॉइन कर, अभी आपको कुछ नहीं दिखेगा, बट धीरे-धीरे इसमें हम आपको content जैसे पता होता है, कि किस प्रकाल से आपका IPS करा रहा है, कि एंटे करा रहा है, 99% आपका IPS कराएगा, बैंकिंग पर जाएगा, और हमारी त्रियारी भी शुर पोशन तो आप हम से फूछ सकते हो, लेकिन comment box में मुझे जरूबर बताओ कि आप मिसे कितने सारे बच्चे ESIC की तयारी करना चाहरे है, और मुझे comment में ये भी बताओ कि आप MTS की करना चाहरे हो, या फिर आप UDC की करना चाहरे हो, या पिर आप SSO की करना चाहरे हो, और आप अगर तयारी नहीं भी कर रहे हो तो बोलोगे नहीं सर्म में इसकी तयारी नहीं कर रहा हूं, मैं किसी और की कर रहा हूं, ताकि मैं समझपाऊं कि आप लोग इसके लिए कि अतना सीरियस हो, तो एक जोस आपको चाहिए, एक जज़बा आपको चाहिए, एक डेडिकेशन